Hello friends, welcome to IQ Gyan. तो आज हम 19 मार्च है आज, तो आज का हम हिंदू एनालिसिस देखेंगे डिटेल में। तो इसमें मैं न्यूज़ जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आपसे शेयर करूंगा और उसके साथ ही साथ उसमें जो टर्म्स यूज हुए हैं इंपॉर्टेंट टर्म्स, उसको मैं एक्सप्लेनेशन उसका दूंगा, उसका नोट्स दूंगा। तो आप अपने कॉपी कलम के साथ रहें और नोट्स को ज़रूर आप अपने डायरी में लिखें और या फिर सेव करें। और इस वीडियो को आप जरूर अंत तक देखें, सारे एडिटोरियल्स को, इंपॉर्टेंट न्यूज़ को हम कवर करेंगे इसमें। और अगर आपको अच्छा लगे जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो पहला जो आपका न्यूज़ है फर्स्ट पेज पे, SC to hear plea against sale of electoral bonds. तो ये बेसिकली इलेक्टोरल बॉन्ड्स के अगेंस्ट एक याचिका दायर की गई है सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें कि कहा गया है कि बेसिकली कि इसको स्टॉप किया जाए, इसके सेल का जो इलेक्टोरल बॉन्ड का सेल अभी स्टार्ट होने वाला है अप्रैल 1 से, इसको स्टॉप किया जाए। सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई है। ये बेसिकली एनजीओ एक है, association for democratic reform ADR, काफ़ी इंपॉर्टेंट एसोसिएशन है, स्पेशली इलेक्शंस और पॉलिटिकल पार्टीज़ को लेकर के, डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स को लेकर के। इन्होंने ये याचिका फाइल की है थ्रू जो लॉयर एडवोकेट जो है मिस्टर भूषण। इनका जो कहना है याचिका में कि भाई ऐसा वो क्यों करना चाहते हैं, तो उन्होंने कहा कि Reserve Bank of India Election Commission ने दोनों अपने पुराने लेटर्स, ये लेटर का डेट दिया, नंबर दिया, उन्होंने कोट किया है। उन्होंने दोनों ने कहा है, दोनों बॉडीज ने कहा है कि sale of electoral bonds had become an avenue for shell corporations and entities to park illicit money and even proceeds of bribe. तो ये उन्होंने कहा है कि जो बेसिकली जो सेल कंपनियां होती हैं, जो आपने देखा होगा जो किसी पेपर पर एग्जिस्ट करती है, उनका कोई वजूद नहीं है, वैसी कंपनी इलेक्टोरल बॉन्ड्स को यूज करके, मिसयूज करके अपना जो ब्लैक मनी है, इलिसिट मनी है, उसको है ना खरीदती है और पॉलिटिकल पार्टी को इस तरह से डोनेशन के बदले ब्राइब दे रही है ताकि वो अपने फेवर में कुछ काम करवा सके उनसे। तो ये इनका कंटेंशन है कि इसलिए इस चीज़ों को बंद किया जाए। तो फाइनेंस एक्ट, ये इलेक्टोरल बॉन्ड्स के बारे में कुछ आप समझ लें। ये फाइनेंस एक्ट 2017 में बेसिकली बजट के साथ इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। इसमें जो है इसको एग्जेम्प्ट किया गया था कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 में डिस्क्लोजर नहीं होगा, मतलब कि किस पॉलिटिकल पार्टी ने किससे पैसा लिया और किसने किस पॉलिटिकल पार्टी को पैसा दिया, ये सारा जो है डिस्क्लोज नहीं होगा। इसके अलावा पहले जो 7.5% एक था लिमिटेशन कि 7.5% ही कोई कंपनी जो है अपने प्रॉफिट का, लास्ट 3 ईयर प्रॉफिट का 7.5% तक ही डोनेट कर सकती है, उस लिमिट को भी हटा दिया गया। इसके अलावा जो है पहले भी था ये एग्जेम्प्टेड है इनकम टैक्स से, जो पॉलिटिकल पार्टी जो पैसा लेती है इलेक्टोरल बॉन्ड से उनको जो मिलता है वो इनकम टैक्स में नहीं आएगा, इनकम टैक्स से उसको एग्जेम्पशन है उस पैसे को। तो ये बेसिकली इलेक्टोरल बॉन्ड का एक इंट्रोडक्शन हो गया। तो इलेक्टोरल बॉन्ड्स को हम डिटेल में देख लेते हैं। इससे बेसिकली बॉन्ड्स एक तरह से जो कि जैसे आप देखते हैं बॉन्ड्स होते हैं मार्केट्स में, तो बॉन्ड है जिसको कि कोई भी सिटीजन या फिर कंपनियां जो है खरीद सकती है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के थ्रू, इस पर पैसा मतलब कि ले सकती है, पैसे से खरीद सकती है और उसको यूज किया जाएगा एक तरह से वो डोनेशन टू पॉलिटिकल पार्टीज, जिस पॉलिटिकल पार्टी को आप डोनेट करना चाहते हैं उसके लिए आप खरीद सकते हैं, इसमें पैसा लगा सकते हैं।
बॉन्ड जो है बेसिकली कुछ मल्टीपल्स में ही इशू होंगे, मतलब कुछ डिनोमिनेशन में ही इशू होंगे। 1000, 10,000, 1 लाख, 10 लाख और 1 करोड़ तक का डिनोमिनेशन जो है इसमें दिया गया है। मतलब अगर आपको 8,000 का मान लीजिए आपको डोनेट करना 8,000 रुपये, तो आपको 8 1,000 के बॉन्ड्स जो है खरीदने होंगे या 8,000 के ये आपको लेना होगा। उसी तरह आपको इस मल्टीपल में ही आप डोनेट कर सकते हैं। तो इसमें जो है बेसिकली सिर्फ स्टेट बैंक ऑथराइज किया गया है, बाकी पब्लिक या प्राइवेट सेक्टर बैंक इसके लिए ऑथराइज नहीं है। सिर्फ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया he bonds को इशू करेगा और बॉन्ड्स का जो इनकैशमेंट होगा वो आप जो पॉलिटिकल पार्टीज करेगी, इनकैश करेगी, वो इसी के थ्रू अपने बैंक अकाउंट में वो कर सकती हैं। 15 दिन के अंदर अंदर उनको जो है उसको इनकैश करना होगा। तो ये रिडीम होगा डिजिग्नेटेड अकाउंट जो होता है रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टीज का। रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी में इसमें एलिजिबिलिटी दिया गया है। वैसे पॉलिटिकल पार्टी जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के साथ रजिस्टर्ड है और जिनका कुछ परसेंटेज ऑफ वोट रहा है लास्ट में, तो वो पॉलिटिकल पार्टी ही इस बॉन्ड के थ्रू जो है डोनेशन लेने के लिए एलिजिबल है। तो ये जो बॉन्ड है बेसिकली हर समय अवेलेबल नहीं रहता है। इसका पीरियड है एक जनवरी, अप्रैल, जुलाई और अक्टूबर में पहले 10 दिन के लिए बॉन्ड खुलता है। एक तरह से SBI इसको लॉन्च करती है और इसको जो सिटीजन इस पीरियड में ही आप इसको खरीद सकते हैं। बट पहले देखा गया कि बहुत बार जो सेंट्रल गवर्नमेंट इसको अलाउ करती है कुछ अदर पीरियड्स में भी। कभी जैसे जनरल इलेक्शन जब था तो उस समय मई में भी इसको खोला गया था, मार्च में भी खोला गया था, नवंबर में भी कभी कभी खोला गया इसको। तो ये अलग अलग हो सकता है, लेकिन जनरली जो है इन 4 मंथ के पहले 10 दिन में ही इसको ओपन किया जाता है, SBI launch करती है। इशूज़ की अगर हम बात करें, जैसा कि हमने कुछ तो इशू हमने देखा अभी आर्टिकल में, उसके अलावा पहला तो क्या है कि एनोनिमिटी, मतलब कि ना ही डोनर जिसने किसने डोनेट किया है, चाहे वो इंडिविजुअल हो या कंपनी हो, ना ही पॉलिटिकल पार्टी किसको डोनेशन मिला है या किसको आपने डोनेट किया है उसका नाम रिवील किया जाएगा। दूसरा जो है आपका एक है इंफॉर्मेशन एसिमेट्रिक, क्योंकि SBI के पास ही है तो गवर्नमेंट चाहे, क्योंकि SBI जो गवर्नमेंट के कंट्रोल में एक तरह से है, तो गवर्नमेंट चाहे तो बहुत बार इंफॉर्मेशन निकाल सकती है। इससे क्या नुकसान है कि भाई जो दूसरी पार्टी का वो इन्फॉर्मेशन निकाल सकती है कि किस किस कॉर्पोरेट ने या कंपनी ने दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को पैसा दिया है, कितना पैसा दिया है, और उसके अगेंस्ट हो सकता है वो एक बदले की कार्रवाई भी हो सकती है। तो ये बेसिकली, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन अदर पार्टीज को अवेलेबल नहीं है, अदर पॉलिटिकल पार्टीज या अपोजिशन पार्टीज को हम कहें तो ये एक तरह से इन्फॉर्मेशन एसिमेट्री है। इसके अलावा जो हमने देखा अभी कि पहले कैप था कि आप 7.5% आपका जो लास्ट 3 साल का प्रॉफिट है उसका 7.5% ही आप डोनेट कर सकते हैं पॉलिटिकल पार्टीज को। इस लिमिट को हटा दिया गया पहला तो। दूसरा जो है, पहले पॉलिटिकल पार्टीज को अपने कंपनियों को अपने प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट में इसको दिखाना पड़ता था, उसको भी हटा दिया, उस कंडीशन को भी हटा दिया गया। उसके अलावा जो है पहले 3 साल जो है कोई भी कंपनी जो डोनेट कर रही है एटलीस्ट उस 3 साल से एग्जिस्टेंस में हो, 3 साल से हो, लेकिन इस कंडीशन को भी हटा दिया गया। यानी कि इससे क्या होगा कि सेल कंपनियां जो होती है, जो कि मान लीजिए आज ही खुली है, पेपर पे आपने आज खोल दिया, कंपनी में कुछ बुक्स अकाउंट दिखा दिया, ना आपका कोई प्लेस है ना आपका कोई प्रॉपर फंक्शनिंग है, ना प्रॉपर फैक्ट्री है, और वो जो है बेसिकली अपना जो ब्लैक मनी है, इलिसिट मनी, जो हवाला का पैसा है, वो इस बॉन्ड के जरिए पॉलिटिकल पार्टी को दे रही है और उससे फेवर ले रही है रूलिंग पार्टी से। तो ये इस पे कंसर्न्स है, इसको आप जो है basically elections, purification of elections, criminalisation of politics, इन सभी चीज़ों में आप इस चीज़ को इलेक्टोरल बॉन्ड्स को आप मेंशन कर सकते हैं। इसके साथ जो इशूज है इसको आप मेंशन कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका आर्टिकल है roads to be freed of toll booths in a year says Nitin Gadkari. तो ये जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है इन्होंने बेसिकली कल पार्लियामेंट में कहा था कि रोड जो भी है टोल बूथ, जो फिजिकल टोल बूथ जो आप देखते हैं उसको फ्री कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा एक साल में सारे रोड से। तो टोल कलेक्शन कैसे होगा? तो जीपीएस इनेबल हम टोल कलेक्शन करेंगे, जीपीएस बेसिस पर जो गाड़ियाँ वहाँ से गुजरेगी उसके बेसिस पर उसका टोल कलेक्शन हो जाएगा। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो है व्हीकल स्क्रैपिंग पॉलिसी। गवर्नमेंट ने ना, मिनिस्टर ने लॉन्च दिखाया, पार्लियामेंट में रखा, जो कि ऑलरेडी यूनियन बजट में इंट्रोड्यूस हुआ था। इसमें बेसिकली क्या है, स्क्रैपिंग है कि जो एक कुछ साल के बाद व्हीकल को आपको स्क्रैप करना होगा। इसका एक फ़ायदा जो है इंपॉर्टेंट जो इसमें मेंशन किया गया कि जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है उसको फ़ायदा होगा, उनका टर्नओवर बेसिकली बढ़ेगा क्योंकि लोग नई गाड़ियाँ खरीदेंगे, जो पुरानी गाड़ियाँ उनको स्क्रैप करना होगा, नई गाड़ी को खरीदेंगे, तो इससे सेल्स बढ़ेगा, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को फ़ायदा होगा। तो इसमें स्क्रैपिंग पॉलिसी में बेसिकली क्या क्या इंपॉर्टेंट है उन्होंने बताया है कल। तो इसमें क्या है, फिटनेस टेस्ट होगा व्हीकल का। अगर कॉमर्शियल व्हीकल है तो उसका 15 साल के बाद, और प्राइवेट व्हीकल है, प्राइवेटली ओन व्हीकल है तो उसका 20 साल के बाद आपको कंपलसरीली फिटनेस टेस्ट कराना होगा। अगर वो फिटनेस टेस्ट में फेल कर जाती है तो उसका आपका रजिस्ट्रेशन रिन्यूअल नहीं होगा, आपको जो एक तरह से एंड ऑफ लाइफ व्हीकल का सर्टिफिकेट मिल जाएगा, आपको उसको स्क्रैप ही करना पड़ेगा। इसके अलावा गवर्नमेंट व्हीकल की या पीएसयू के व्हीकल की बात करें तो उनको 15 साल में डी रजिस्टर कर दिया जाएगा, मतलब कोई फिटनेस टेस्ट नहीं, जस्ट 15 साल अगर व्हीकल का हो गया सरकारी व्हीकल को तो उसको डी रजिस्टर करना होगा, वो हट जाएगी अपने, वो फिर चलेगी नहीं। तो ये पॉलिसी कब से स्टार्ट होगी ये सारी पॉलिसी? तो अगर गवर्नमेंट व्हीकल की बात करें तो ये वाला जो है आपका 1 अप्रैल 2022 यानी अगले साल से स्टार्ट कर दिया जाएगा, अगले फाइनेंशियल ईयर से। हेवी कॉमर्शियल व्हीकल के लिए उसके एक साल बाद अप्रैल 1 2023 से इस पॉलिसी को स्टार्ट किया जाएगा। और अगर बाकी कैटेगरी के लिए पर्सनल व्हीकल्स के लिए इसको एक साल बाद और जून 1 2024 से इसको फेज वाइज इसको इंट्रोड्यूस किया जाएगा। इसके अलावा ये तो हो गया आपका मैंडेटरी जो आपने रेस्ट्रिक्शंस डाला है कि स्क्रैपिंग करने के लिए। इसके अलावा गवर्नमेंट इंसेंटिव्स का भी प्रोविजन रखा है कि लोगों को इंसेंटिवाइज करे कि खुद ही आगे आके अपने व्हीकल्स को जो 15 साल नहीं भी हुआ है, 20 साल नहीं भी हुआ है, वो उसको स्क्रैप करे। उसके लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, क्योंकि स्टेट्स के अंदर आता है ज़्यादातर ट्रांसपोर्टेशन रोड टैक्स जो आता है, इन्होंने रोड स्टेट से रिक्वेस्ट किया है कि आप जो है रोड टैक्स में 15% 25% तक रिबेट दे जो नए व्हीकल्स खरीदते हैं, स्क्रैप करते हैं अपनी पुरानी व्हीकल को। दूसरा 15% कॉमर्शियल व्हीकल के लिए आप दे सकते हैं रिबेट। उसके अलावा गवर्नमेंट ने कहा कि रजिस्ट्रेशन फी जो गवर्नमेंट लेती है उसको वेव किया जाएगा अगर नई व्हीकल आप खरीदते हैं पुरानी व्हीकल स्क्रैप करके।
इसके अलावा इन्होंने ऑटोमोबाइल मेकर जो कंपनी है उनको भी रिक्वेस्ट किया है कि आप जो है अपने जो नए कोई भी अगर खरीदने आता है स्क्रैप करके पुराने व्हीकल को, स्क्रैपिंग सर्टिफिकेट आपको दिखाता है, तो आप उसको 5% रिबेट दें अपने नए व्हीकल के खरीद पर। तो ये बेसिकली इंसेंटिव देने की कोशिश की गई है ताकि लोग अपने आप जो है अपने पुरानी व्हीकल को स्क्रैप करके नए व्हीकल को खरीदे, और कुछ गाइडलाइंस भी दिए गए, मैंडेटरी गाइडलाइन, जिससे एक उसको फॉलो किया जाए स्ट्रिक्टली। दोनों ही प्रोविजन इसमें रखे गए हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं आर्टिकल जो आपका Justice Ramana outlines way to reverse pendency. तो ये बेसिकली जो है अभी जस्टिस चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं एनवी रमन्ना, जो कि नेक्स्ट चीफ जस्टिस होने वाले हैं, तो उन्होंने बेसिकली पेंडेंसी जो होती है कोर्ट में, काफ़ी केसेस की पेंडेंसी अप्रॉक्स 4 करोड़ केसेस बोल रहे हैं वो पेंडिंग है हियरिंग के लिए। तो उसके लिए उन्होंने एक कुछ अपना उपाय दिया है, सजेशन दिया है कि कैसे उस पेंडेंसी को हम कम कर सकते हैं। तो तीन बेसिकली उन्होंने अपना सजेशन दिया है, तीन उपाय दिए हैं। पहला, जुडिशियल इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करना, कैसे, ई प्लेटफॉर्म के थ्रू। ई प्लेटफॉर्म के थ्रू आप हियरिंग कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ पाएंगे, दूर से भी जुड़ पाएंगे, कम टाइम लगेगा और उसमें जो है जल्दी जल्दी केस की सुनवाई हो सकेगी। इसके अलावा सेटिंग अप मोर कोर्ट और कोर्ट को सेटअप किया जाए ताकि जल्दी से जल्दी डिस्प्यूट रिजोल्यूशन हो सके। तीसरा इंपॉर्टेंट जो उन्होंने इम्फेसाइज किया है वो है अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिजोल्यूशन। तो ये क्या होता है बेसिकली, इसमें होता है आपका अल्टरनेटिव, मतलब एक तो जो नॉर्मल डिस्प्यूट रिजोल्यूशन क्या है कोर्ट के थ्रू, जुडिशरी के थ्रू, लेकिन इसके अल्टरनेटिव भी है कि आप अपने बात में बातचीत करके सुलझा सके अगर डाउट कोई कन्फ्लिक्ट को, ताकि कोर्ट में आपको जाना नहीं पड़े। इसमें बेसिकली आता है आपका कंसिलिएशन हो गया, आपका मिटिगेशन हो गया, ये सारी चीज़ें जो है, या फिर लोक अदालत इसमें जैसे कि आता है आपका। तो ये चीज़ें, इन चीज़ों को और प्रमोट करना, इनको और स्ट्रेंथन करना इंस्टीट्यूशंस को, ताकि जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको फ़ायदा उठा सके और जो है प्री लिटिगेशन स्टेज में ही, लिटिगेशन के पहले ही जो केस को सुलझा लिया जा सके और कोर्ट का समय बर्बाद नहीं, कोर्ट में केस ना आए। तो ये आप लिख सकते हैं कोर्ट जुडिशरी को स्ट्रेंथन करने के लिए या पेंडिंग हटाने के लिए सजेशन को आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट आपका आर्टिकल है special MP MLA court in UP sentences ex MP to 2 years in jail. तो बेसिकली इसमें जो है एक ना मेन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए जो इस कोर्ट क्या है, स्पेशल MP MLA court, आपने शायद सुना होगा। तो ये जो है कोर्ट सेटअप किया गया था बेसिकली 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया था कि आप स्पेशल कोर्ट को सेटअप किया जाए ताकि जो लॉ मेकर्स के अगेंस्ट जो केसेस बहुत बार लंबित रहते हैं, पेंडिंग रहते हैं, वो बार बार इलेक्शन लड़ लेते हैं, उनके अगेंस्ट कोर्ट जो है केसेस जो पेंडिंग पड़ा रहता है, तो उन चीज़ों को जल्द से जल्द फास्ट ट्रैक लेवल पे सुनवाई की जाए ताकि जल्द से जल्द उस पर डिसीजन हो और अगर कोई कन्विक्ट पाया जाता है तो उसको सज़ा मिले और ताकि वो फिर से वो जो पॉलिटिकल डिसीजन में नहीं आ पाए, MP MLA ना बन पाए, डिसीजन मेकिंग में ना आ पाए, लॉ मेकर ना बन पाए। तो इस चीज़ों के लिए कोर्ट ने बेसिकली इसको सजेशन दिया था।
ऑर्डर दिया था, जिसके बाद ये कोर्ट सेटअप हुए हैं। तो 12 स्पेशल कोर्ट सेटअप हुए हैं अक्रॉस इंडिया, 11 स्टेट्स में बेसिकली, हर स्टेट में सेटअप नहीं हुआ है अभी, और कुछ स्टेट्स में, दिल्ली में बेसिकली 2 कोर्ट है। ये पुराना डेटा है, थोड़ा हो सकता है नए धीरे धीरे बदल भी सकता है। तो इसका मेन जो एम क्या है कि इससे क्या फ़ायदा होगा एक्सपेडाइट करने से, इससे पहला तो जैसे हमने कहा क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स कम हो जाएगा। जो लॉ मेकर्स है मान लीजिए उनको अगेंस्ट वो चुनाव लड़ते हैं, तो उससे पहले अगर उनके अगर कन्विक्शन आ जाता, डिसीजन आ जाता कोर्ट का, तो वो चुनाव नहीं लड़ पाएंगे, बैन हो जाएंगे। तो जो क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स वो कम हो जाएगा, पॉलिटिशियंस जो क्रिमिनल है वो कम हो जाएंगे। उसके अलावा जो बहुत सारे लॉ मेकर्स होते हैं ऑब्वियसली जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स है, तो वो पावर इन्फ्लुएंस करके बेसिकली बहुत बार डिसीजन को चेंज कराते हैं, या फिर जो पिटिशनर है या जो उनका अलग पार्टी थर्ड सेकंड पार्टी जो है उसके ऊपर वो इन्फ्लुएंस करते हैं, उसको अंदर आते धमका सकते हैं। तो इन चीज़ों से बचने के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट को सेटअप करने का सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया था। ये इसका फ़ायदा है। तो ये आप सजेशन में लिख सकते हैं क्या इसका मेरिट है और क्यों इसको सेटअप किया जाना चाहिए और एक्सपेंड किया जाना चाहिए। तो नेक्स्ट हम editorial की तरफ मूव करते हैं। ये बेसिकली पहला editorial आपका है Biden and West Asian tinder box. तो जो नए यूएस प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए जो बिडेन, इनका बेसिकली वेस्ट एशियन जो पॉलिसी है वो कैसे चेंज हो रहा है, उन्होंने क्या क्या अभी हाल में 3 डिसीजन लिए यहाँ बताया गया है, ईरान को लेकर के, सीरिया को लेकर के। तो इस चीज़ों को इन्होंने डिसाइड किया, बताया बेसिकली कि साउथ एशिया कैसे इंपॉर्टेंट है यूएसए के लिए और क्या इसमें डिसीजन लिया जा रहा है। तो ये ज़्यादा कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं एग्जाम के लिए हम बात करें तो इसको मैंने आप अवॉइड कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका editorial ही है dismantle the power edifice empower those unseen. तो ये बेसिकली जो है तमिलनाडु के परिप्रेक्ष्य में, असेंबली इलेक्शन परिप्रेक्ष्य में एक अभी जो है कमल हसन का एक आया था, ये व्यू आया था, उनका कमेंट आया था कि उनकी जो पार्टी है जो मक्कल निधि मयम, उन्होंने बेसिकली जो कैंडिडेट्स वो चूज कर रहे हैं, जो कैंडिडेट ले रहे हैं उनके, उन्होंने बेसिकली फॉर्म में अपना कास्ट का कॉलम हटा दिया, मतलब कास्ट से उनको कोई मतलब ही नहीं कैंडिडेट के, ये उनका कहना है। तो मतलब कि उनका कहना है कि हम कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स से हट के आ रहे हैं। इस पे जो है बेसिकली इन राइटर का कहना है कि ये जो है सही नहीं है, बेसिकली कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स से आप ऐसे हट नहीं सकते हैं। बेसिकली इसमें इन्होंने अपना अपना व्यू दिया है कि जो बेसिकली कास्ट प्रिविलेज लोग हैं, जो डोमिनेंट कास्ट लोग हैं या जिनका जो पावर में पॉलिटिकली एक्टिव हैं जो कास्ट, उनके लिए कहना आसान है कि भाई कास्ट डोमिनेंट फीचर नहीं होना चाहिए इलेक्शन में, कास्ट को हटा दिया जाना चाहिए, इलेक्शन से डीलिंग कर दिया जाना चाहिए, ये उनके लिए ठीक है। लेकिन अगर हम दलित की बात करें या वैसे शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स की बात करें जिनका रिप्रेजेंटेशन नहीं है, जो पुराने वर्षों से सदियों से जो अपना ऑपरेशन सह रहे हैं, उनके लिए ये ठीक नहीं होगा, क्योंकि उनके लिए कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स जरूरी है। क्यों जरूरी है भाई? क्योंकि उनको They are specifically identified and representatives of their communities gain the power to speak for themselves. तो जब तक वो उनका रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा पावर सर्कल में या फिर कह सकते हैं असेंबली में, पार्लियामेंट में, उनके लिए बोलने वाला कोई नहीं होगा, तब तक उनके लिए कहना, ये करना, कास्ट को हटाना पॉलिटिक्स से सही नहीं है उनके लिए। तो when you are Dalit तो matter that you are being represented by someone who shares your life experience. तो उससे ज़्यादा अगर कोई दलित आपके लॉ मेकर में है, चुन के आता है, तो वो अच्छी तरीके से दलित को रिप्रेजेंट कर पाएगा, क्योंकि वो उसने उस कंडीशन में रह के आया है, उसने देखा है नज़दीक से। दूसरे कास्ट जो डोमिनेंट कास्ट है वो कहते भले हैं, लेकिन उनको एक्सपीरियंस नहीं है, तो वो सही तरीके से नहीं जानते हैं दलित के एट्रोसिटीज़, उनका जो प्रॉब्लम्स वो सही से समझ नहीं सकते हैं, ऐसा ही राइटर का कहना है। Elimination of caste requires dismantling of edifice of power and empowering of those who remain unseen. तो इनको अगर आप एलिमिनेट करना चाहते हैं कास्ट सिस्टम को, तो उसके लिए आपको जरूरी है कि उन लोगों को जो नहीं दिखते, यानी दलित जो उनका जिनका रिप्रेजेंटेशन नहीं है, उसको आप एम्पावर करें। इन्होंने ऐसे यहाँ एग्जाम्पल है, BR Ambedkar ने भी एनिलिएशन ऑफ कास्ट कहा था, लेकिन एनिलिएशन ऑफ कास्ट तभी अचीव हो सकता है जब तक कि हम वैसा इन्वायरमेंट नहीं बनाएं, पॉलिटिकल इन्वायरमेंट, कैसा environment, sorry just political, economic और सोशल इन्वायरमेंट वैसा नहीं हो जब तक नहीं हो जाता है जिससे कि मार्जिनाइज कम्युनिटीज़ को, दलित को जो है उसको कॉन्फिडेंस आए उसको कि नहीं भाई हमारी बात सुनी जा रही है, हमारा कोई है वहाँ पर, तब तक एनिलिएशन ऑफ कास्ट पॉसिबल नहीं है, उसको आप अचीव नहीं कर सकते हैं। इसीलिए जो रिजर्वेशन है बेसिकली कंस्टिट्यूएंसी का, वो बहुत ही ज़रूरी है। इसके अलावा इन्होंने और सजेशन दिया है कि कैसे हम उसको और अचीव कर सकते हैं, कब ये अचीव होगा, तब जबकि हर पॉलिटिकल पार्टी, अभी क्या होता है कि सिर्फ रिजर्व कंस्टिट्यूएंसी जो होती है उसके लिए ही पॉलिटिकल पार्टी को पॉलिटिकल पार्टी SC ST candidate को ढूंढती है, उसको चुन अपना टिकट देती है। लेकिन अगर हर पॉलिटिकल पार्टी बिना सिर्फ रिजर्व कंस्टिट्यूएंसी हटा करके बाकी कंस्टिट्यूएंसी में भी SC ST candidate को फील्ड करे, एक सर्टेन परसेंटेज ऑफ अपना जो कैंडिडेट है उसको SC ST को ही दे टिकट, उस केस तभी वो जाके जो हम कास्ट से ऊपर उठ सकते हैं, कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स से हट सकते हैं। अभी जो क्या है, सिर्फ ऑब्लिगेटरी जो सीट्स है, रिजर्व सीट्स, वहीं पे सिर्फ टिकट दिया जाता है SC ST को, बाकी सीट्स पे आप देखेंगे डोमिनेंट कास्ट को ही टिकट दिया जाता है। तो ये चीज़ें जब तक हटती नहीं है तब तक ये आप कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स से आप हट नहीं सकते हैं। तो जब उसके अलावा until we first recognise that such community come together only because of their caste might within social order where Dalit community find much harder to assemble. Dalit के लिए बहुत ही मुश्किल है कि वो असेंबल होकर एक यूनाइटेड ग्रुप बना सके, तो इसलिए वो बहुत बार जो है एक पॉलिटिकल फोर्स नहीं बन पाता है।
इसके अलावा the caste column from a form can only be removed when Dalits and tribals feel that it become redundant and their caste identity relevant। तो तभी आप इस फॉर्म की बात कर रहे थे, तो फॉर्म से रिमूव तभी किया जाना चाहिए या तभी हो सकता है रियली में जबकि दलित और ट्राइबल जो मार्जिनलाइज कम्युनिटी है उनको लगता है कि ये फॉर्म रिडंडेंट है, इसका कोई रिलेवेंस नहीं है, क्योंकि हमारा तो ऑलरेडी रिप्रेजेंटेशन है, हमारा, हम तो एम्पावर्ड है, हमें इस कास्ट से, हमारे अपनी कास्ट आइडेंटिटी से कोई मतलब नहीं है। तो ये बेसिकली जो सजेशन दिया कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स को लेकर के कैसे हम उससे उभर सकते हैं, तो ये आपका जनरल आंसर में भी आ सकता है, जीएस में भी, और अगर किसी का सोशोलॉजी या वैसा ऑप्शनल है तो उसमें आप केस स्टडी में भी इन चीज़ों को लिख सकते हैं। एक तो क्या स्टेप लिया है कुछ पॉलिटिकल पार्टी ने और क्या स्टेप लिया जाना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट हम एडिटोरियल ही आपका आधार एज ए हर्डल। तो ये बेसिकली कल हमने देखा था एक न्यूज़ में, कल मैंने कवर भी किया था कि एक पिटिशन दायर की गई सुप्रीम कोर्ट में कि 3 करोड़ राशन कार्ड जो है उसको डिसमेंटल कर कैंसिल कर दिया गया। क्यों? क्योंकि वो आधार से लिंक नहीं थे, आधार डाटाबेस से वो लिंक नहीं हो पाए थे। जबकि कोर्ट ने ऑलरेडी 2018 में इसका जजमेंट दिया था इसको लेकर के कि आधार प्रोग्राम, आधार जो है बेसिकली ये मैंडेटरी नहीं होना चाहिए किसी भी वेलफेयर स्कीम के लिए। हाँ, आप उसको एक ऑप्शन रख सकते हैं बट ये मैंडेटरी नहीं होगा, मतलब कि किसी पर आधार नहीं है या आधार लिंकिंग नहीं हो रहा है तो उसको आप वेलफेयर मेजर से आप उसको वेलफेयर स्कीम से वेलफेयर जो एलिजिबिलिटी उसका उसको आप हटा नहीं सकते हैं, उसको आपको देना ही होगा। ये ऐसा इसलिए कहा गया क्योंकि बहुत सारी इनएफिशिएंसीज हैं बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन में, हमने देखा, हम एक एग्जांपल यहाँ भी देखेंगे। तो इसलिए जो है जरूरी इन टेक्नोलॉजी को हम मैंडेटरी नहीं कर सकते हैं, हाँ ऑप्शनल आप जरूर कर सकते हैं। फेलियर ऑथेंटिकेशन, इससे क्या हो रहा है, फेलियर के कारण बेसिकली क्या देखा जा रहा है तो डिले इन डिसबर्सल, बहुत बार जो है आपको जो पीडीएस का जो राशन मिलना था आज वो आपको डिले हो रहा है क्योंकि आपका बायोमेट्रिक काम नहीं कर रहा है, या फिर आप कह सकते हैं वहाँ पे लिंक नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है। बहुत बार डिनाइल भी कर दिया जाता है कि नहीं आपके पास आपका आधार सही नहीं है, आप मेंबर नहीं है पीडीएस के। तो इन चीज़ों से ये बेसिकली टेक्नोलॉजी के इनइफेक्टिवनेस के कारण ये इनकन्वीनियंस लोगों को झेलना पड़ रहा है, जिसके कारण हंगर डेथ जो यहाँ पे कोर्ट में कहा गया स्टार्वेशन डेथ हो रहा है, मतलब बहुत सारे लोग जो भूखमरी से मर रहे हैं। तो गवर्नमेंट ने प्रॉमिस किया था उस समय कोर्ट के ऑर्डर के बाद कि हम एजम्पशन मैकेनिज्म रखेंगे, मतलब कि जरूरी नहीं होता आधार आपके पास नहीं है तो आप अलग दूसरे मेथड से भी आप अपना जो स्कीम का बेनिफिट है ले सकते हैं, बट ये अभी तक इंप्लीमेंट होता नहीं दिख रहा है, ऐसा कोर्ट में कहा गया है। तो biometric authentication failure expected for of large scale, तो ये देखा गया है बहुत सारे कंट्री में कि बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन फेलियर होता है अगर लार्ज स्केल हम टेक्नोलॉजी ड्रिवन ऐसा प्रोजेक्ट रखते हैं। ये बेसिकली स्पेसिफिकली अगर हम देखें तो लेबरर और ट्राइबल पीपल के लिए ज़्यादा देखा गया है। क्यों? क्योंकि बेसिकली वो मैनुअल और हार्ड लेबर में इंगेज होते हैं, दिहाड़ी मजदूरी करते हैं डेली से सुबह से शाम तक। तो उनका जो फिंगरप्रिंट अगर आप देखें, थंब इंप्रेशन जो है वो फिंगरप्रिंट जिसको लेती है मशीन, वो कट फट जाता है, उसमें निशान हट जाते हैं, तो फिंगरप्रिंट बहुत बार डिटेक्ट नहीं होता है, जिसके कारण उनको जो उनका बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन नहीं हो पाता और उनको जो राशन या जो भी स्कीम्स का बेनिफिट मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पाता है, और उसके कारण भुखमरी भी हो सकती है।
इसके अलावा बहुत सारे लोग जो होता है कार्ड अपना लूज कर लेते हैं, उनका हरा जाता है, भुला जाता है, उस केस में बेनिफिशियरी बेनिफिट नहीं मिल पाता है। तो इसमें सजेशन यहाँ पे दिया गया है कि गवर्नमेंट को अल्टरनेटिव मेथड आइडेंटिफिकेशन का मेथड अपनाना चाहिए। जो सरकार का कहना है, गवर्नमेंट का कहना आता है कि फ्रॉड से हम इससे बच सकते हैं। आधार यूज क्यों हम यूज कर रहे हैं भाई? क्योंकि ये जो हमें फ्रॉड से बचाता है, जो बोगस वोटर, बोगस जो बेसिकली बेनिफिशियरी है उससे हम बच सकते हैं, घोस्ट बेनिफिशियरी से हम बच सकते हैं। लेकिन यहाँ पे राइटर का कहना है कि घोस्ट बेनिफिशियरी बचने का और भी उपाय हैं, आप अदर आइडेंटिफिकेशन वेरिफिकेशन कार्ड मांग सकते हैं उससे। उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट यहाँ सजेशन दिया गया है कि डिसेंट्रलाइज डिसबर्सल सब सर्विस, तो पंचायत लेवल पे आप डिसबर्सल करें। ऐसा इससे क्या होगा कि पंचायत लेवल पे अगर आप देखें तो छोटा लेवल है, वहाँ पे जो पंचायत या जो ऑफिसर्स है वो जानते हैं एक दूसरे को बाय फेस, तो वो जानते हैं कि ये पर्सन ही राम है, यही पर्सन श्याम है, ये पर्सन ही एग्जैक्ट वो पर्सन है जिससे जिसका ये नाम है इसमें। तो इससे क्या होगा कि वो उन पर फ्रॉड होना बहुत ही कम हो जाएगा। तो ये दो सजेशन यहाँ पे बेसिकली सॉरी दो सजेशन यहाँ पे दिया गया है जिसको आप अपने आंसर में भी इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका आर्टिकल है Lok Sabha passes supplementary demand for grant. तो ये basically supplementary demand for grant कल पास हुआ था। तो यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट है सप्लीमेंट्री डिमांड होता क्या है। एक तो आप जब देखते होंगे बजट जब पेश होता है, जैसे लास्ट बजट अभी पेश हुआ तो उसमें जो है नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के लिए, अभी जो बजट पेश हुआ वहाँ उसमें 2021-22 फाइनेंशियल ईयर के लिए कुछ बजट डिमांड हर मिनिस्ट्री ने अपना डिमांड फॉर ग्रांट रखा, तो वो हो जाता है normal demand for grant. Supplementary क्या होता है कि मान लीजिए जो आपने आपको पैसा मिला एक फाइनेंशियल ईयर के लिए वो कम पड़ गया, वो लास्ट में आते आते आपको और खर्चे की जरूरत पड़ गई, कुछ नया सर्विस हो गया, नया आपका MOU sign हो गया, नया आपने सूचना प्रोजेक्ट लगा दिया, तो उसके लिए आपको सप्लीमेंट्री ग्रांट आप मांगते हैं फिर से। क्योंकि कोई भी अगर आपको पैसा निकालना है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से आप, तो आपको अप्रोप्रिएशन बिल के थ्रू ही निकाल सकते हैं आप, पार्लियामेंट का ऑथराइजेशन आपको चाहिए ही चाहिए। तो इसीलिए तो supplementary demand for grant use करके बिल लेके आया जाता है, जिसमें कि एक्सेस जो इन पैसा चाहिए आपको उस फाइनेंशियल ईयर के लिए, वो आप इसमें मिनिस्ट्री लेती है, गवर्नमेंट लेती है। ये आर्टिकल 115 में मेंशन किया गया इसके बारे में, एडिशनल ग्रांट और एक्सेस ग्रांट के बारे में मेंशन किया गया। बेसिकली सारा का मेन एम वही है कि फंड आपका इनसफिशियंट हो गया उस साल के लिए, तो आप एक्स्ट्रा फंड ले रहे हैं। एक बात आपको ध्यान रखने के लिए है कि सप्लीमेंट्री ग्रांट जो है वो है इस करंट फाइनेंशियल ईयर के लिए, यानी 2020-21 के लिए आप ले रहे हैं, जबकि बजट जो पेश होता है, जो नॉर्मल बजट जो पेश होता है तो वो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के लिए होता है, नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर, और ये current financial year, next financial year मतलब 2021-22, ठीक है, ये ध्यान में रखें आप। तो जिस साल बजट ये ग्रांट पेश हुआ सप्लीमेंट्री ग्रांट, वो उसी फाइनेंशियल ईयर का अभी 21-22 चल रहा है, तो 20-21 चल रहा है तो 20-21 के लिए पेश हो रहा है, और बजट जब पेश होता है तो वो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के लिए पेश होता है, यानी 21-22 के लिए।
नेक्स्ट आपका आर्टिकल है SC agrees to hear petition on Rohingyas detained in Jammu. तो रोहिंग्या जो डिटेन्ड है जम्मू में बेसिकली उसको लेकर के एक पिटीशन दायर की गई सुप्रीम कोर्ट में, उसको रिलीज करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बेसिकली क्या है कि रोहिंग्या रिफ्यूजी कौन होते हैं, और एक यहाँ पे टर्म यूज हुआ है प्रिंसिपल ऑफ नॉन रिफाउलमेंट। ये इसका मतलब क्या होता है कि not sending refugee to a place where they face danger through customary international. तो इंटरनेशनल ये बेसिकली कन्वेंशन है कि आप जो है, जैसे कि रोहिंग्या कहाँ से आए हैं, म्यांमार से, रखीन स्टेट से आए हैं, जहाँ उनको जान का खतरा था तो वो भागे वहाँ से एक तरह से, जहाँ पे उनको डेंजर था लाइफ को। तो आप जो है एक इंडिया जो है क्योंकि इस प्रिंसिपल को फॉलो करता है, तो ये वहाँ पे वापस उन रोहिंग्या को वापस म्यांमार नहीं भेज सकता है, क्योंकि वहाँ पे उनको ऑलरेडी जान का खतरा है, वो वहीं से भाग के आए हैं, तो आप वहाँ तो उनको नहीं भेज सकते हैं। कहीं और जहाँ पर रिफ्यूजी कैंप हो या जो भी कुछ हो, आप वहाँ उसको जरूर भेज सकते हैं, बट जहाँ पे उनको डेंजर फेस हो रहा है वहाँ पे आप उनको नहीं भेजेंगे। ये एक प्रिंसिपल है। ये आपका जो जीएस पेपर 2 है इंटरनेशनल रिलेशन, उसमें इंटरनेशनल कन्वेंशन में आप इसको यूज कर सकते हैं। तो रोहिंग्या बेसिकली कौन होते हैं, कौन है, तो ये stateless Indo Aryan ethnic group है जो कि रखीन स्टेट जो है म्यांमार में वहाँ रहते थे। अभी बेसिकली वो कहाँ वहाँ से भाग गए थे 2016-17 में, क्योंकि उनके ऊपर काफ़ी वायलेंस हुआ, वहाँ काफ़ी लोग मारे गए वहाँ पर, वहाँ की गवर्नमेंट के द्वारा। उनको सिटीजनशिप वहाँ पे नहीं मिला म्यांमार में, क्योंकि उनको नहीं माना गया, वहाँ का एथनिक माइनॉरिटी नहीं मानते हैं वहाँ पे लोग, वहाँ की सरकार। तो इसलिए बेसिकली 2017 में वो भाग गए थे। भाग के बेसिकली वो बांग्लादेश में वो सेटल हुए, जहाँ पे वहाँ पे एक रिफ्यूजी कैंप भी बनाया गया, एक बांग चार आइलैंड जो है वहाँ पे रिफ्यूजी कैंप भी जो है बनाया गया उनके लिए। तो ये बेसिकली है रोहिंग्या के बारे में। इंडिया में कुछ भाग के आए थे, तो इंडिया बेसिकली उनको रिफ्यूजी अभी सेटल नहीं कर पा रहा है, तो वहाँ पे वो वापस बांग्लादेश भेजने की तैयारी में है। तो फ्रेंड्स ये था आज का the Hindu analysis. अगर आपको पसंद आया तो ज़रूर लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, और सब्सक्राइब करना मत भूलें चैनल को, और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी दबाएं ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आ जाए। और आप सोशल मीडिया पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, और फेसबुक पे आप इस वीडियो का पूरे पीडीएफ को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं जा करके, या टेलीग्राम पे भी आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you friends.